हेलो गाईज वालकम बैक अगेन तो अब लोग भी इस वीडियो को दिखने को चैलेंज कर सकते हैं पीछे बहुत गंदगी यह मुझे पदा है तो चैलेंज मेरा यह रहेगा गाईज कि मैं करने वाला हूं एक 30 डे चैलेंज जिसमें की मेरा वर्क आउट होगा वर्क आउट में क्या के चीज़ें वह मैं आपको बदा आयता हूं बहुत सिंपल सा चालेंज है मेरे लिए स्रिफ मुझे टेली गाईज 300 कैल्री को बर्न करना है तीन सो कैलरी के करना है आपके मोगाल में कोई रहेगा यह 100 push-up और अगले दिन 100 squats 100 push-up 100 squats यह एक एक दिन छोड़के होगा थीक है यह रहेगा उसमें रोटीन में और सबसेंपोटेंट चीज गाइज मंडे मेरा रहेगा आज 19 अगस्त रक्षा बंदन सभी को अभी रक्षा बंदन और सदी साथ आज सावन का अखरी दिम भ बाडियो करेंगे कोई भी रिस्तेंस ट्रेनिंग नहीं करेंगे चाहे बोडी वेट से ओ वो भी नहीं करेंगे और यह क्यों कर रहा हूं काईस मैंको बतायता हूं सबसे पहला तो यह है कि मुझे अपने शोल्टर मनाने चेस्ट फेट कम करना है और थोड़ा सा स्ट्रेड ह मैं पतला वैसे भी हूं यह ऐसा अभी पहले नहीं था मैं बहुत ज्यादा मोटा होगे था बहुत ज्यादा मेरा 78 गेजी प्लस बेट होगे था बट धिरे अपना क्या मैटाबोलिजम गौद इस तो वह चलता है वन खाना पिना और गईस खाने पिने से याद आया कि क्या क इस में सबसे इंपोर्टेंट तो मैंने तजे की चैलेंज क्या क्या है उसके बाद मेरा वीक में दो दिन फास्टिंग रहेगा जैस कारोहटरेट्स नहीं खाऊंगा फैट्स खाऊंगा प्रोटिंगा रोटी चावल डाल यह सब नहीं खाऊंगा जिस जिस चीजमें यह चाँ सकते हैं बट फस्टिंग के दिन नहीं मिठा और मिटा खाना है तो गाइट के साथ खाना है तो यह चैलेंग साथ 100 क्यलरी फर्स्ट डाईज अल्टर्म डेज आपको पुश-प्स और स्कौार्ट करना है थार्ड गाइज टूजडेंगो और स्रेट को मेरा काडियो आज़रा कोई वर्काउट नहीं है तो देखते हैं क्या रिसल्ट आता है तो अभी तो ऐसी कुछ बोड़ी है शोल्डर वोड़र हलके खुलके आपको दिखेंगे बाल और दाड़ी बहुत बड़ी हो रखी है और अभी बना रहा हूं चाय एक बार चाय पी आता है तो आप लोग कम खाऊगे और कम खाऊगे तो ज्यादा अच्छा रिजल्ट आएगा तो अभी मैं चाय को शेयर करने वालों अपने रूमेट के साथ रूमेट को मैं दिखानी सकता है इसकी आवाज आ रही हूं कि हलकी हलकी यह मारी चाय बन रही है बैचलर की गैस दिखते हैं चाय घख सारफ देमियाचола रहा है यिसमें ऑद्रण डालनी अफिस है यह मैंने अदर्ण रखी वीए कि यह दरफटा Gwen और यह चाय कि र हाधी मैंने वाव प्लेय रखाई चाही किते और मैं अपना क्यलरीज वाला काम कर रहा हूं वह लाश में दिखांगा कैलरीज कर दिखांगा मैं वागिंग सबसे बैस तरीक है मेरे को तो वागिंग मतलब इतनी सूट कर गई है कि मैं वाग कर गर के बॉड़ी को शेप में लेकर आने ही ज्यादा कैलरीज बर्न करती है बट वाकिंग एक ऐसी एकसाइस है कि सिंपल है इससे आपकी भूक नहीं बढ़ती रनिंग करोंके तो हंगर बढ़ जाता है तो वाकिंग इस बेस्ट फॉर मी तो दाइस हमने टागेट कर लिया है और ये वाला फॉन सुजब हो गया तो मैं सिर्फ टाइम दिखाने वाला था क्या टाइम हो रहा है तो आज का जो हमारा खेल है वो खतम हुआ है नाटक खतम होगे एक दिन का आज मैंने क्या-क्या खाया गाइस पटावर्द दाओं वन बनाना ओके गाइस 100 ग्राम पनीर और 500 ml दूद सुबह मैंने कॉफी भी थी चा पर दो पी चुगा हूं तीसरी वोडल नीचे रखिए दिन में तीन लिटर पानी बिनेगा टार्गेट रहता है मेरा डेली गाइस तभी का बार ज्यादा हो जादा है पर मिनमम तीन रखना होता है तो अभी हो चुगा है और मैं रात में खाना खाने वाला हूं कि कल भी मेर मेरजी राकियां बांधि होंगी मैरी कोई राकि नहीं है कोई बंदी राकि कोई बाद निहें मैं अभी घर जाओंगा तो बनबाल होंगा और सभी को सावन की सावन खती होगा नोल तो मैं अनडा खा ले था उन तो वढब लेखाने शुडू किये जाएंगे okay guys bye bye love you all